हेलो दोस्तों आज जो आप फोटो देख रहे हैं ये दलिया की रेसिपी आज मैं आप सब को साथ शेयर करने वाली हूँ और वो भी डाइट वाली दलिया जो आप घर पे बना के खा सकते हैं और ये आधा कटोरी दलिया है जो आप देख रहे हैं पैकेट वाली दलिया आप कि अच्छी लग रही है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइक और सेलेक्ट कर दें वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि जो लोग वेट लोज करना चाहते हैं वह अच्छे से यह दलिया अपनी डाइट में शामि हो जाए बिल्कुल चावल के जैसे नरम होना चाहिए और थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगी ताकि नमक का टेस्ट इसमें आ जाए और कलर के लिए थोड़ा समय यहां पर यूज करूंगी हल्दी का पाउडर लगबग दो पिंच में इसमें हल्दी पाउडर डालोंग इससे थोड़ा सा कलर इसका बेटर आएगा और यह ऑप्शनल आप चाहे तो हल्दी भी इसकेप कर सकते हैं और यहां पर हमारा दलिया बिल्कुल उबल के रेडी हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हूं और यहां पर मैंने पानी का जो एक्ष्टा जो हिस्सा था इसमें आप पानी मैंने निकाल कर अलग रख लिया है और अब आपको चट करके दिखाते हूं यहां पर बिल्कुल अच्छे से यह मसल के देख रही हूं मैं और यह से मसल जा रहा है यह देख रहा है काफी अच्छे से ही हो चुका है और इसमें सब्जी आप जितना लेना चाहें आलू को छोड़कर सारी हरी सबजें इसमें डाल सकते हैं याँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पी अअधोर सब्रकॉर्ट यह मैं सब्सक्री मेलिया है बंदगोवी जो पत्तागोवी हृती है वह और एक हरी मिर्च, शिमला मिर्च, गाज़र, धनियागी पत्ती, टमाटर और प्याज, यहां पे मैंने सारी अपने सब्जी ले लिए और इसमें तेल हम डालेंगे, धाई से तीन चमच मैंने तेल लिया है, ज्यादा तेल आपको यूज नहीं करना है क्योंकि आप वेट लूज के ल करेंगे जिससे कि इसका कलर काफी थोड़ा सा लाल हो जाए तब तक के लिए आप यह बहुत ही हल्दी ब्रेक फास्ट आप अगर डाइट नहीं करते तो भी आप इसे घर में बना कर ट्राइक कर सकते हैं और अगर आप डाइट करते हैं तो यह आपको डेफिनिटली यूज करना चाहिए और यह मेरा प्याज यहां पर लाल हो चुका है और अब मैं इसमें डाल दूंगी बागी की जो हमारी सारी सब्सक्राइब लेंगे और यहां पर मैंने थारी सब्जिया डाल देती हूं, ताकि हम सब्जियों को 1-2 मिनाट तक हम भूल लेंगी, इसे थोड़ा सा थेस्का अच्छा आएगा, और एक एक करके मैं सारी सब्जिया इसमें डाल लोगी, इस तरीके से, सब्जी मैंने यहाँ पे थोड़ा एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि सब्जी जितना ज़्यादा आप इसमें यूज़ करेंगे उतना अच्छा होगा दलिया आप चाहे तो आप आपकी जो भी आप क्वांटिटी ले तो वो कम कर सकते लेकिन सब्जी आप इसमें ज़्यादा डा मैं इसमें मसाले डालोंगी मसाले आप ध्याल से देखे मैं इसमें एक इस्पेशन मसाला डालोंगी आप चाहे तो वो स्किप कर सकते हैं और चाहे तो डाल सकते इस मसाले को डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और यहाँ पर मैं इसमें यूज करूंगी जो मैंगी म मैं पूरा पैकेट इसमें डालोंगी क्योंकि बहुत अच्छा टेस्ट होता है आप चाहे को इसे स्किप कर सकते हैं और चाहे तो इसमें डाल सकते हैं कुछ जरूर नहीं का पो डाल लाई है तो यह टेस्ट के लिए मैंने यहां पर दाल दिया है और थोड़ा सा इसको और ते की बहुत जादा मसाले इसमें यूजदू नहीं करनेमक तो यह थोड़ा सा आपे डालोंगी पानी जाहें ऑर शहरू थोड़ा सा इंडरा इसमें नमक और यह देखिए सब्जी अच्छे से पक चुकिए हमारी और अब मैं इसमें धनिया की पत्ती डाल रही हूं और देख सकते सब्जी कौंटिटी कितनी है और अब मैं इसमें जो हमने बना करके रखा था उबाल करके वो मैंने डाल दिया यहां पे पानी से जो चान का रखा था आप देख से तो काफी इजी रेसिपी है आप सब घर पे इजी बना करके इसे खा सकते हैं अपने ब्रेक्वास्त में सामेले से कर सकते हैं और इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी मैं लग बग तीन-चार चमच ताकि जो दलिया है उसमें मसाले का टेस्ट आ जाए और सब तो को तो यहां पर अच्छे सब कर देंगे और लगभग एक सी डेड़ में था कम इसको बाइंगे तो यह ताड़े पानी जो है वह अच्छे से इसके अंधर आ जाएंगे और यह देखियो यह बहुत अच्छे से यह इसका पानी अब सूफना शुडू हो गया है और जितन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें।